Hello dosto, aaj ki video me ham aapko batayenge ki aap Airtel Payment Bank ke ATM card या Debit card ko Block and Unblock kaise karenge, Activate and Deactivate kaise karenge. इसके लिए आपको एयरटेल thanks application को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको एक प्रोफाइल का आइकन दिखाई दे रहा होगा, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो इसके बाद आपको यहाँ पर बैंक प्रोफाइल पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको दो Debit card के ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, किसी भी एक Debit card पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी एम पिन को फिल कर देना है। जैसे ही आप अपनी एम पिन को फिल कर देंगे तो उसके बाद आपका Debit card शो हो जाएगा और यहाँ पर आपको लिखा दिखाई दे रहा होगा मैनेज। इस मैनेज पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको लिखा दिखाई दे रहा होगा Deactivate कार्ड। इस पर क्लिक करके आप अपने कार्ड को Deactivate कर सकते हैं। दूसरे नंबर पर आपको लिखा दिखाई दे रहा होगा सेट कार्ड लिमिट। इस पर क्लिक करके आप अपने कार्ड की लिमिट को सेट कर सकते हैं। इस पर भी मैंने एक वीडियो बनाया है, उस वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तीसरे नंबर पर आपको लिखा दिखाई दे रहा होगा सेट कार्ड पिन। इस पर क्लिक करके आप अपने कार्ड की पिन को सेट कर सकते हैं। इस पर भी मैंने एक वीडियो बनाया है, उस वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां से जाकर आप अपने कार्ड की पिन को सेट कर सकते हैं। उसके बाद आपको Deactivate कार्ड इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको इसको इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आप देख सकते हैं कि आपका कार्ड Block हो चुका है, यानी Deactivate हो गया है। उसके बाद आप अपने कार्ड को Unblock करना चाहते हैं या Activate करना चाहते हैं तो आपको Activate कार्ड पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप इसको इनेबल कर देंगे। जैसे आप इसे इनेबल करेंगे तो आप देख सकते हैं कि आपका कार्ड एक्टिव हो गया, यानी Unblock हो चुका है। इसी तरह आप अपने Airtel Payment Bank के Debit card यानी ATM card को Block या Unblock, Activate and Deactivate कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like share and YouTube channel को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।